अलो दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल सिविल साइट विजिट में तो फ्रेंट्स काफी इंपोर्टन टॉपिक आज में लेकर आया हूं कि हम कैसे टोटल स्टेशन से पॉइंट मारते हैं तो वह मैं आज टोटल प्रसीजर बताऊंगा स्टैब बाइस्टैब तो सब्सक्राइब करो शेर करो क्योंकि इस पर दो वीडियो हो रहेंगी कि हम लेजर से कैसे कर लेते हैं डिरेक्ट और नए कोडिनेट अगर करना हो वह कैसे करते हैं वह सब में आपको बताऊंगा तो मैं पूरा प्रसीजर बताऊंगा पहले में थेयोटिकल समझा दूंगा क हमारे में अच्छ क्याARA क्या हो दो है तो सबसे पहले मैं बता दूगा की तैपआ स्टै पाइस बताते जाओंगा सबसे पहले मैंची चीज जो सीखनी होती है पहले डुन स्टेशन को लेवल करना थो तो सबसे उस पे क्या करना है आपको पहले मशीन आपकी सेट हो गई तो एक चीज आपको दियान देनी है कि जो बबल है सामने देख रहे हो वो पहले सेट कर लेने है आपको मतलब जो ट्राइपोड स्टैंट है उसी से क्यूंकि इसमें एक्कुरेसी बहुत होते है तो एर्र आने के चांस ही होते है अगर आप ज्यादा उसको आगे पिछे गर होगे सबसे पहले जो बीच वाला बबल देख रहे हो वह इन दो स्क्रीव से कर लेने सेंटर में यह वह हो जाएगा उसके बाद जो पीछे वाला पटन होता है यह वाला इससे आपको क्या करना है जो उपर एक्स है उसको कम कर देना है और इसमें चलता है थोड़ा बहुत आरच जालेगा चार से पांच बाकी आपको इसको पहले में यह है अगर यह सेटब अच्छा सेट बैढ़ गया आपका ट्राइपोर स्टन तो आप इसली कोई आलो शाता लिया जाता जाता जाए है यह सोकिया का न्यू है तो इसमें जा जैसे अभी यह हमारा ओर है तो वही मैं एक बार लेवल करके आपको मिशिन सेट कर लेता हूं उसके बाद मैं समझाओगे कि आज मैं करने क्या वाला हूं यह हमेरी हो गई सेट तो इतना एरर थोड़ा बहुत चलता है हमारा बबल दो जो दोनों बबल हैं वो सेंटर में आ पसुर्ण totally station यह हमारा सेट अपो हे है मतलब लेवल होगे सब उस पर ठीक है तो पहले क्या होता है मतलब कोड़नेटकों re-s pedir करने मतलब की जो हमारा यह लगा वह है यह अपनी पुजिशन पर से ती-बम जो मना रहेगा पहले से reference point ठीक है उसको रिसच्ट करने नहीं हो भाई भी होगा यह जहां तो ड्रोइंग में दिये रहेगा यहां आपको क्लाइंट ने जहां आप वर्क कर रहे हो वहां पे पहले से होगा तो यह भी होगा दो मतलब आपके coordinate होंगे यह आप पुराने reference से भी मार सकते हो जहां भी आपको location set करनी है वो मैं next video में बताऊंगा पहले आज जो हमारा है कि यह दोनों को पहले reset करने है उसके बाद जो भी आपको work करने है column का point मारना है चारों तरफ ठीक है यह इससे क्या होगा है इसली आप यहां चार point मार लोगे तो column सीधा position में आ जाएगा यहां करके column आपका erect हो जाएगा यहां यह wall होगी तो आप यहां point देदोगे यहां देदोगे यहां जहां तो easily आपका line मिल जाएगे कि इसमें हमारा यहां इदर देदोगे तो यहां से आपकी wall mode रही है तो कोई भी आपको coordinate इससे set कर सकते हो यह आप easily autocad से निकाल सकते हो वो भी मैं बताऊंगा next video में जहां आपको drawing में दी होंगे कि x coordinate यह है y यह है x यह है यह है तो मैं value नहीं दी है क्योंकि कोई भी आप कर सकते हो यह setup समझ आ गया आपको अभी मैं आपको procedure बताते जाता हूं इसका एक बार आपका जब level हो जाएगा तो उसके बाद आपका screen पे यह आ जाएगा तो इसमें कहा करना है सबसे बहुत बहुत दबादेना है उसके बाद जाना है आपको OC orientation में कैसे यह गया एंटर कर देना है फिर आपके बाद उसके बाद करना है reset यह कर लिया उसके बाद आपको जाना है NEZ में ठीक है एंटर दबा देना है फिर आपका आजाएगा resection first point मतलब जो हमारा मैंने जैसे बताया दो point दिखाए कि TBM में उसको पहले reset करना है तो उसमें क्या करना है measure कर लेना है आपको सिधा measure कर लोगे measure दबाओगे आप यहां से तो वो आपका reset हो जाएगा जैसे मैं दिखा देता हम इक बाद जैसे वो सामने हमारा TBM हो जहां lever बैठा हुए है प्रिसम पकड़ गए तो यहां में सिधा देखे उसको reset कर लूँगा उसके बाद yes कर लूँगा तो जो आएगा first point यहां आपके पास होगा drawing में यहां auto get से निकाला हुआ वो आपने put कर देना है ठीक है put कर दिया तो उसके बाद next कर देना है फिर आ जाता है उसके बाद आएगा resection second point उसके बाद क्या करना है measure दबा देना है ठीक है वो सामने मेरा labor बैठा हुए दूसरे point पे तो वहां आपको measure करके यह करती है measure ठीक है जब reset हो जाएगा फिर करतेना है yes फिर आपका आएगा second point और यह आपके पास point होगा इसको आपको put करके डाल देना है put कर लिए जब उसके बाद क्या करना है उसके बाद आपको करना है calculate F4 से दबा के आपका calculate आजएगा यह हो गया उसके बाद करना है आपको result और result देख लेना है कि कितना है बंड तो यह चलेगा escape करके okay कर देना है yes फिर okay तो आपका बहर आजएगा मतलब आपकी machine set होगे इससा point आगया अब इसली जो भी आपको coordinate मारना है वो आप इसली डाल के पुट करके कर सकते हो मैं example भी दिखा दूगा आपको अब दूसरे step पर आपको करना है SO data पर मतलब यह screen आपकी आगे पिछे होगी उसके बात क्या करना है function दबाना है आज आएगा आपका SO data पर F4 दबाओगे जब आप ठीक है उदर आएगा फिर SO data तो इसको आपको enter कर देना है आपको mention होगे आप पूट कर दोगा xy और सीधा prism में देखे सामने prism जैसे रख दिया कि मेरा point यहाँ आएगा लगपद तो इसको पहले prism में set कर लेना है जो भी आपका रहेगा उसको आगे पिछे कर लेना है उसको बुला लेना है उसके बाद उसको bisect कर लेना है मैं आपको marking दिखाता हूँ कैसे हम इसका point मारते है मेरा point है जो भी x मेंने पहले put कर लेना है हमारा x यह हो गया उसको enter करके y जो मेरा point है वो put कर लेना है यह मैंने value कहां से ली है drawing से auto get से निकाल लिए हुई है सामने आप देख रहे हैं यह page पे दिख रहा होगा थोड़ा बहुत x y जो होंगी वो value put करके आपको कर देना है okay okay कर लिया उसके बाद क्या करना होता है जो degree होती है मतलब सामने दिख रहा होगा 9 degree 11 degree उसको 00 करना होता है मेशीन को हिला के देखो 543 मतलब टू यह degree पहले बिलकुल जीरो करना है degree का मतलब किया आपका point उस direction में आएगा तो अगर एक बार zero हो गई तो आपको मतलब उस location पर आप पहुंच के degree जब zero हो जाएगी उसके बाद क्या करना है इसमें यह trade होता है इसको log कर देना है मतलब आपकी machine fix होगी कि वहां से आपकी नहीं हिलेगी यह मैंने log कर दिया अब भी थोड़ा बहुत फरक आ रहा है तीन दो एक 57 29 माइनस में होगा वन डिगरी चलेगा ठीक है उसके बाद आपको measure कर देना है मतलब prism में उपर दिखा रहा होगा दो मीटर आपको आगे पिछे जाना है वो आप machine को easily handle कर सकते हो मतलब आगे जाना होगा तो जो आपका देखने का through होगा उससे को आगे कर देना है और पीछे जाना होगा पीछे वैसे prism को आगे पीछे करके आप point मार सकते हो यह easily अपका उससे भी हो सकते है मतलब light से direct light यहाँ पड़ेगी वहाँ आपको point coordinate आ जाएगा जैसे सामने देख रहे हो लाइट पड़ रही है तो यह direct हमारा coordinate दिखा जाएगा कि यहाँ coordinate आएगा और इसकी help से आप prism भी set मतलब रखवा सकते हो वहाँ और direct उस पे भी point मार सकते हो लेकिन आज मैं जो वीडियो में बताने वाला हूँ वह मैं bisect करके बताने वाला तो यहाँ point आगे हमारा तो हमने point मार दे यह तो मैं light से मार रहा हूँ वैसे यहाँ जैसे prism रखे मैं आगे दिखाता हूँ आपको prism रखेंगे उसको आगे पीछे कर लेंगे लेवर को बोलके कि यहाँ करो आगे करो पीछे तो उससे आप easily bisect कर सकते हो यह easily procedure रहता है ले यह light में possible नहीं हो पाता अगर light रहेगा तो यह light नहीं दिखती है जैसे अभी prism का देख रहे हो तो मैं prism से कैसे bisect करते हैं जैसे उसको लेवर को आगे पीछे करने के लिए हम बोल देंगे तो यहाँ हमारा coordinate होगा अगर वहाँ आगया और bisect हो गया तो वह दिखा देगा से हम उसको guide करके आगे-पीछे करके point मार सकते हैं जब एक बार machine के मतलब सामने है बिल्कुल ts के सामने आ जाएगा तो उसको हम bisect कर लेंगे bisect होने के बाद गेखो यह से हमारा wall था यह मतलब cable trench है तो उसके coordinate हमने set कर लिए है अब easily इस पे मतलब सीधा उसको क्या करना है जाल कि आप काम करवा सकते हो जैसे इस पर शट्रिंग करें तो यह हमारा cable trench दूसरे दिन ही ready हो गया तो यह था हमारा topic की हम कैसे total station से point coordinate करते हैं तो अभी मैं दो topic लाऊंगा कि हम नया कोडिनेट कैसे मारते हैं अगर दो टीवीम पड़ा है हमें तीसरे टीवीम बनाना है तो हम की यह से easily उससर बना सकते हैं तो friends चैनल को सब्सक्राइब करो शेर करो ऐसे ही मैं अच्छे अच्छी वीडियो आपके करता रहूंगा अभी स्लम टेस्ट पर वीडियो लाऊंगा एटीवी का विजिट करवाने वाला हूं इंट्रिव्यू कोशन लाने वाला हूं थैंक यू